Yes students, now see the question number 2. Mister Rahul bought 8 kg 350 gram of apples. जो मिस्टर राहुल है वो 8 किलोग्राम और 350 ग्राम एप्पल्स लेके आता है। He found that 1 kg 240 gram of apples were unripe. ठीक है, यानी कि इतनी क्वांटिटी जो है एप्पल की वो अनराइप है। अनराइप का मतलब होता है बेटा कच्चा, एप्पल जो पका हुआ नहीं है, जो खाने लायक नहीं है, जो कच्चा है। Okay, find the weight of ripe apples, यानी कि जो पके हुए एप्पल्स हैं उसका आपने वेट निकालना है। ठीक है, उसका वेट निकालेंगे। अब एक बात है बेटे कि आपके माइंड में ये बात स्ट्राइक करनी चाहिए पढ़ते ही कि अगर यहाँ पे अनराइप गिवन है और यहाँ पे राइप गिवन है, यानी कि दो की बात हो रही है, एक तो पके हुए एप्पल्स और एक कच्चे, दैट मीन्स कुछ ना कुछ सब्ट्रैक्ट होगा। ठीक है, अनराइप एप्पल्स का आपको बता दिया कि इतने अनराइप हैं और टोटल आपको पता है, और आपको राइप एप्पल्स का निकालना है, दैट मीन्स कि यहाँ पे सब्ट्रैक्शन ऑपरेशन लगेगा। ओके, कैसे आपको पता चलेगा कि राइप एप्पल्स का वेट कितना है? जब आप टोटल में से अनराइप माइनस कर दोगे, जो बचे हुए होंगे वो आपके क्या होंगे, वो राइप एप्पल्स होंगे। ठीक है, इसको बेटर समझने के लिए देखिए नोटबुक में, quantity of apples bought by Rahul equal to कितनी क्वांटिटी लेके आया वो, 8 kilogram 350 gram. Quantity of unripe apples, जो अनराइप जो कच्चे एप्पल्स हैं वो कितनी क्वांटिटी है, 1 KG 240 gram. Quantity of ripe apples, जो यानी कि जो पके हुए एप्पल है आपने उसकी क्वांटिटी निकालनी है, तो कैसे निकालेंगे, इस टोटल में से इसको माइनस करेंगे and we will get the quantity of ripe apples. Okay, देखिए 0 में से 0 गए 0, 5 में से 4 गए 1, 3 में से 2 गए 1, 8 में से 1 गए दिस इज 7, तो 7 K G 110 gram. Okay, now see the question number 3। अब a girl weight 33 KG 520 gram, एक लड़की है, गर्ल है जिसका वेट गिवन है, ठीक है, 33 केजी 520 ग्राम ये वेट है। She lost 1 KG 210 gram due to illness, यानी कि जब वो बीमार हो जाती है, इलनेस का मतलब बीमार होना, जब वो बीमार होती है तो बीमारी की वजह से उसका वेट कम हो जाता है, ठीक है ना। जैसे कि अगर हमें कुछ कोल्ड कफ हो जाए, बीमार हो जाते हैं हम, तो हम हमारा जो खाना पीना है वो कैसा हो जाता है, बिल्कुल कम हो जाता है, ठीक है, तो जिसकी वजह से वेट हमारा कम हो जाता है, लॉस हो जाता है। तो इसी तरह इस गर्ल का वेट लॉस हो गया 1 KG 210 gram. What is her weight now, अब कम होने के बाद उसका वेट कितना है। अब ये देखिए उसका जो वेट पहले तो इतना था, बीमा-, बीमार होने के बाद उसका वेट इतना कम हो गया 1 केजी 210 ग्राम, तो एट प्रेजेंट अब इस टाइम उसका वेट कितना है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो ये पढ़ते ही लाइन आपको समझ जाना चाहिए कि हमें क्या करना है, सब्ट्रैक्शन करनी है। Okay, so now see this question.
वेट ऑफ़ ए गर्ल कितना वेट है? 33 three K G five twenty gram. Weight of sorry weight lost by her यानी कि जो उसने वेट लॉस किया कम हुआ कितना? One K G two hundred ten gram. Her present weight अब इस समय जो उसका वेट है वो हमें निकालना है, ठीक है? तो हम क्या करेंगे, इस टोटल में से इस वाले वेट को माइनस करेंगे तो हमारे पास प्रेजेंट वेट निकल आएगा। ज़ीरो में से ज़ीरो गए ज़ीरो, टू में से वन गए वन, फाइव में से टू गए थ्री, थ्री में से वन गए टू, और थ्री में से यहाँ तो कुछ भी नहीं है तो ज़ीरो लगा देते हैं, तो थ्री में से ज़ीरो गए थ्री आएगा, है ना, सेम नंबर। तो ये आपके पास आया थर्टी टू ग्राम और three hundred ten, thirty two kilogram three hundred ten gram, okay, thirty two kilogram three hundred ten gram ये आपके पास आया है प्रेजेंट वेट। और एक बात और आपको यहाँ पे ध्यान देनी है कि यहाँ पे जैसे बेटे वन के जी लिखा था तो आप वन यहाँ नहीं लिखेंगे, ये गलती नहीं करनी आपने, ये वंस प्लेस है, ठीक है, वन तो वंस प्लेस का है, और यहाँ पे थर्टी थ्री जो है, थर्टी थ्री में वंस प्लेस कौन से वाले थ्री की है, ये पहले वाले थ्री की है, तो वंस प्लेस के नीचे वंस प्लेस आएगी, ओके। तो इसी तरह से आपने सब्ट्रैक्शन करनी है।